जोई देटी दीदी जोई जोई तेरे सामने कौन खड़ा है देख मैं कहता था ना के तेरा पती दिन्दा है पैचाना इसे ये विजे है तेरा पती नहीं ये मेरा पती नहीं है मेरा पती नहीं है कि अंदर आजाओं अंदर आवन हराओ तुम जहां क्या करें कुछ नहीं स्टार अफ शो का इंतजार कर रही है अभी तक नहा रहा है मैं सोजा या सर्दार फ्लूट मुजिक शॉप में बहुत अची केटार आई ये किपसन की कर दो कर दो बारे गखरेको तो कि अबसे पत्रोप मेराइक जो में जो अबसे करें प्रभऴ एक खू पकार जो जो, है जो है मैं शोब बच्छल कर दो मुझे बड़े अफसम के साथ के आपड़ रहा है कि आज अमर्थ नहीं आसका क्योंकि उसकी जान खत्रे में है अमुसका गाना सुनने भगर नहीं जाएगे उसको आना ही पड़ेगा आओगे सूपर अलब यू शो बिलकुल भूल है जस्वत अब तू जमाले आगे हैं ओके हिरो ओके कर दो ड्माले आगे हैं आया दिवाना तेरा आया दिवाना तेरा आया दिवाना तेरा वो ही नहीं या मैं ही नहीं अब यार की मैं बिल में मैं भी तो देखूं सोर है कितना बाद ले खातल में तेरे पीथे तो मैं हूँ मेरे पीथे जहां दिशाने पर ये दिल है अतेली पर है जान ऑजानी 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 तेरा आया दिवाना तेरा वो आया सरंम्माया दिवा नाचिरा वो आझामाया उðाचिर्ण के नाचिर्ण प्रम्माट साथिजर्ण चौह को अप्राहिजर्ण इधन के एक ट् चौह दोआ मैं है टूएजर्ण ट्लिभरी nesčान ध्राविल्ग, है और बंच्पल, है उल्माटед। सुक्भर हाला है प्रे Small Galatz देख रहा मैं सर पर मेरे मौत पड़ी मुस्का, फिर भी तुझ को प्यार कर दिना जान रहे आजा, अनोधा इश्ट मेरा, मेरा जी आनुपा, निशाने पर ये दिल हरे, अथेली पर हचा अब याया सरनमाया तिवाना से रार पानी को डूपतो में है, देखो जोगी कर दोपता है मालोटरा और मेरी चोड़ी बैंग बबली है यह तो आपका कहना जोंके प्लाट हो गई है अगर आप भी सपने गाले की और ग्राफ को भी देए तो यह बहुत खुश हो जाएगी शेल कौनस का भर बैए एंच लुगन तेजी मैं डांस करते करते बहुत थकगई हूं इधार नमेर आपके स MB hogy चुका मगर में कुछनल समौण दौसका ta मुझे तुमाई जादी जिनन Ai मतलब में लेकिन इस होटल में इस होटल है के ग הפets स्टाफ के साथ नहीं मिल सकते मिस्टि सिंग आपको गलत सैमी हुई है यह डॉक्टर जम्नादास है यह कोई मतलब नहीं लेकिन आज के बाद तुम्हारा इस होटल के साथ कॉंट्राइख खत्म मेरी बात तो सुन लीजे मेरी तांगों में दर्ग होने लगा था इन्होंने कह कि ठीक कर देंगे मैं उपर जेक अप के लिए आई थी मगर इन्होंने आदमी के माथे पर थोड़ी लिखा होता है कि वो कैसे आद्मी मुझे फुजूल की बाते नहीं चुनी अपना सामान पैक करो अग्यरा तुम्हार और आप सरकार अब यह सोचना पड़ेगा कि आपके आपके श्रीमतीजी को फोन नहीं नहीं वो मुझे माज डालेगी मैं अपने बच्चें को क्या मूँ दिखाऊंगा और फिर ये के दो मिहने के बाद एलेक्शन्स हैना ये स्कैंडल हो गया तो मेरा पुलिटिकल के लिए रमेजा के लिए मारा जाएगा मैं आप से माफी मा पढ़ता हूं और आपके पाउं पढ़ता हूं तो माभी तक यहीं ओलर के आरे चल हट कितने में कटा दस हजार में कटा ये ले पांच तेरे यूबूर इतना प्यार मत कर मिरना घस जाएगा अच्छा ना कब तक आऊगे बस जूड़ी खतम क्या पहुचा तेरे पास ये ल पता चल दाम बढ़ गए इसलिए तुम पुरे पांच ही रख लो वह सब तु ठीक है मगर मुझे पैसे वापस करने में काफी देर लग जाएगी वापस ही ना करो ये कैसे हो सुकता है अरे यार पैसे लोटाने के और भी तरीके होते हैं हमारे पास आओ करीब बैठो प्या आप महेंगी पड़ेगी असल तो असल सूब लटाते लटाते जान निकल जाएगी कित तरहरा लॉफ है आई जीच्छू अलश्चू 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 मैं चला है थो में तुम है मैं एक सेक्यूरइटी इन चार्ज होके तुम यह चोरी कर रहे थे मैं मैं चोरी नहीं कर रहा था दोस्त यह मेरी मजबुरी थी मेरी मां की तव्याथ बहुत खराब है उससे कैंसर और तुम तो जानते हैं उसका कोई इलाज नहीं डॉक्टर ना कहा एक करवाना पड़ेगा उसके लिए जूत मत बोले भी कि तुम्हारी मां को मारे में दो सार हो चुके मेरी सगी मा ती यह सोटली मा है मेरी अगर मैंने का इलाज नहीं करवाया तो मेरे सोटली भाई बेन कहेंगे कि इसकी क्योंकि वह मेरी सोटली इसलिए मैंने से मन ने दिया माजी के आपरेशन के कितने रुपों की जरू थे यह कुछ पांच साथ हजार तो लग जाएंगे कम असकम अगर में तैसे कुछ हो सका तो मैं तुम्हानी मत जरू करूंगा बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त तुमने मुझे इस पाप से बचा लिया मैं जिन्दगी पर तुम कोशिश की में वहां से भागाई को तुमारे कमरे में बैक गई वहां सब्सक्राइब कर से मारकर तुम खुद भास पर चाओंगी उस्से क्या फाईदा तुम उसे ऐसा मज़ा चखाओ कि उसे जिन्दगी भर्याद रहे ये मेरे लिए क्या बात है विगे उन्मेने आपका गाना कमरे में छोड़ दिया था मिल गाना तो मिल गया लेकिन एक नेकलेस गाब हो गया मुझे तुम से ये उमीद नहीं थी हम रेट तुम्हें ज़रूरत है कल तुमने मुझे से 4,000 रुपया मांगा था ना कमाल करता तु मोती तुमेरी तलाशी ले सकता है मेरे कमरे के तलाशी ले सकता है वो तो ली ही जाएगी भगवत सर महाफ कीजिए मुझे बोलना तो नहीं चाहिए लेकिन मैं तलाशी ले लूँ लेकिन यह ऐसा लड़का नहीं है मुझे पता है तुम चलो कमाल करता है धूर रिया मैं पापकी फैन हूँ मुझे मामली होते चाहर दर पे चोड़ी करने की क्या जरुवत थी जरा अंदर आएए मोती साहब यही है मेरा हाज चुर्म साबित है इसलिए मुल्जिम अमरित कुमार सक्सेना को दो साल खैद की सक सजा दी जाती है अमरित अरे मोती तू मेरी होटल की कमरे की तरह इस जेल की कोटरी में भी टेलेफोन है तू फोन कर देता आने की क्या ज़रुदी तुझे है तुझे बदलो गई या बदलने से अगर मेरी सजा कम हो जाए तो मैं अब भी बदल जाओ तुम ठीक कहते हो क्योंकि आप मैं जानता हूं कि तुम बेकसूर हो बेकसूर तुम मैं हूं ही यार लेकिं तुझे कैसे पता चला परसो या शायद नर्सों की बात है मैंने बीके और लोसका को आपस में जगड़त हो देखा उससे मुझे पता चला उन दोनों ने मिलके तुझे नेकलेस की चोल में भसाया है मैं चाहता हूं कि मेरे हाथ ऐसे कुछ सबूत लग जाए जिससे में अपनी कुछ करो यार कुछ भी सोचू है और यहां मुती यादा है मुझे पता चला है कि अगर कहीरी का चाल चला न अच्छा हो तो उसे आट-दस महने के कईद माफ कर देते हैं या कि अफसे मुझे कात कि अर्च कि अरे और बाई एक सर तूड गया आप लोग निचे उतरके अराम करो चुड़ा ओओ चलो बच्चा है अरे ओधो तो माजने शनू करने तो हमारे पैसे वापस कर दो कि अब लोगों से हाथ जोलकर माफी मांगता हूं कि रास्ता बंद होने के वज़े से हमारा आदमी वहां फस गया इसलिए उस आदमी के बगैर यह तमाशा नहीं हो सकता अरे मगर आप जब तुने फसी है हमारे पैसे लड़ो तो पैसे लिए लेट पहले यह तो बता हुआ क् अरे बाबू अरे बाबू हम घरए बादमी है रोज कौग होते रोज पैसे हैं हमारे साथ जो गाना गाता था था रास्ता बंद होने के वज़े से नहीं आ सका है कि तुमीयने कुछ समझाो ना हमारी मड़त करो तंटमार से वही जाक है। मज़द कर सकता। कता करी है। कर वैक कि झी ए कर दो गोस्तों कर से कर । कि जाने नोटी का को और Germans ininais कहो कैसे रस्ता भूल पड़े अच्छे तो दिल बरत आवारों की क्या पूछ रहे अपनी कह दिल बरता को हो कैसे रस्ता भूल पड़े अच्छी को दिल बरचाँ को कैसे रस्ता भूल पड़े अच्छी को दिल बरचाँ हमपे क्या गुजरी तुम क्या सुन पाओगे नाजुप सा दिल रखते हो रोने लग जाओगे हम पे क्या क्या गुजरी तुम क्या सुन पाओगे नाजुक सा दिल रखते हो रूने लग जाओगे कहो कैसे रस्ता भून पड़े अच्छे तो दिल बर जान कहो कैसे रस्ता भून पड़े अच्छे तो दिल बर जान रस्ते रुक जाते हैं जब घाटे वोती है जाने जा तुम क्या जानो दुनिया क्या होती है पंजार किसके या ऐसा सब कहते हैं हम जिसके हो जाते हैं उसके ही रहते हैं हों सके ही है कहो कैसे रस्ता पूर पड़ अच्छे तो दिलबर जान पूछ रहे अपनी तो दिल बर्शान कहों कैसे रस्ता भूल करें अच्छे तो दिल बर्शान अरे आज का तमाश है तो धमाल करा रहे तो कमाली कर दिया यह तरी हिस्से के पैसे पैसे मदद करने कुछ और सही यह संदल सी बाहीं यह कुलाबी होंट अरे देख न क्या मैं इतनी गई गुजरी हूं इतना भी क्या शर्माना अम्रित बाबू मैं और बहुत कुछ जानती हूं तुम्हारे बारे में मेरे बाप के यहां दो लड़कें पैदा हुई शपनम यानि कि मैं और काजल यानि कि वो जो एक अरसा हुआ शेरी बाबू के चक्कर में हमें छोड़कर चली गई और फिर होचलों में नाचने लगी मैं यह भी जानत हुँ कि काजल और भगवत सीन्हें मिलकर तुम्हें एक चोरी के लिजराम में फसाया है ना अन्ति तस्वीर भी मेरे पास की यह हो ना तुम कि लुस्का और वे लुस्का तुपारी भेहन का चले है हां यह जो भगवत सिंग है ना बड़ा कमीन आदमी है बना काजल बुरी लड़क नहीं है तुम भगवत सिंग को कैसे आती हो एक बार मिली हूँ जब मामा बिमार हो गई थी तो काजल उसे छोड़ने यहां आए थी त मैंने तो काजल से कह भी दिया था कि यह जो भगवत सिंग है ना बड़ा कमीना है चार शैतानों के बराबर है शब्रम एक बात कम हो कहो अगर कभी ज़रूत पड़ी तो मेरी मदद करूई क्यों नहीं तुम्हारी एक मदद भी तो करस है मुझ पर क्योंकि इन दोनों ने त जूटी इल्जाम में फसाया था तो तुम्हें बचाना मेरा फर्स है दीदी यह बात तो ठीक कहता है मैंने और भगवत में उसे जेल जरूरू बिज़वाया था मगर वो साबित क्या से कर सकता है अरे वो कुछ साबित नहीं करना चाहता उसके सर पर तो खून सामार है उसक पर बदला लेना चाहता है दीदी इसलिए टेलेफोन की आकाजल की उश्यार रहना बस दीदी सुनो प्लीज लेकिन उसे दो साल की सजा हुई थी अभी तो एक साल नहीं हुआ पूरा नहीं मेरे दीदी कहते हैं कि वो चुट चुका है वो हमसे बदला लेने वाला है यहां आ रहा है चलो ना यहां से भाग चलो ना इसमें डरनेगी क्या बाद है मैंने वोटी की नौकी छोड़ दी है चेहरा भी बदल लिया उसके पास हमारे खलाप कोई सुबूत नहीं सुनो भीके तुमने अपने चोरी उसकी सर पर धोग दी तब बड़ा मजाया था लेकिन अब मुझे बहुत खबराट हो रही है यहां से भाग चलो मुझे खोन खरा तुम शबनम से यही कहरी थे न लुसका कि तुमने मुझे भजाय तो था लेकिन मेरे पास कुछ सबूत नहीं है तुम घलत कहरी थी मेरे पास सबूत है क्या सुबूत है तुमार पास यह टेप रिगॉडर इस कमरे में जो भी बाचीत हुई वो सब इस टेप में बंद है ग कि में ठेप मुझे दो गिपमी दा प्लाजी अरक को सबूत है तुमार पास अभी है कर दोंगे हम अमी के पे अपतर से अपतर से कर दो ए अ. और ईके के रहाद मे लड़ाई बूट अपतर से लょंगा आडरागा हम ए लूग कर दोगा है सब्सक्राइब मेरा राजा बिटने अब बेजागे त्रेन भी टाइम पर आगे ये लो नेचे के दोनों बर्स तो हमारे पास है ना तो उठाओ इनको कोई बेचारा ठका हुआ लगता है सोने में उसे मैं उपर लेट जाता हूं तो फिर रिजरुशन कराने का क्या फाइदा है मैं जाकर कंडक्टर को बलाती है अरे यार तुम्हारा नम जूई है जरा नरम रहो नरम करम क्यों होती हो मैं अभी उसे उठा देता हूं क्यों यहां रिश्य वासरिय थे और फ्वासर को अधाय सब्सक्राइब तो तुमें एक तो चपन साड़े चपन बार बोल कर चुका हूँ तेरी भाबी यानि के शिरी मती विजय कुमार गुपता जाड़ी टाइम पे चल भी पड़ी अज्वार पती इन नियाहती शरीर है शरारत करें इसका जवाब नहीं है आदत से मजबूर है बचने दे यार बहुत रस है इस आवाज में खबरदार जो मेरे डैडी के आवाज की बुरा इक बात का बुरा मत मैं चेंड़ा इसकी आदत है अरे भाईया दहेज में सतुर जी की एक अधर तस्वीर और यह गाना ही तो मिला था इसलिए मैं इस गाने को बहुत सोच समझ कर खचकता हूं क्या मतलब मैं हो गया इन पर आशिक तो इनके पिताजी ने कहा कि एक फटीचर प्रूनर की ये मजाल की मेरी बेटी पर आशिक हो बस उखड़ गया अर्थे से जुई से कहा बूल जाओ विजय को जुई ने कहा पापा ये तो पॉसिबल नहीं है तो जानते हो एकदम करने कि मैंने तो अपने आदर निया ससूर जी की तस्वीर के दर्शन कर लिया है लो तुम भी कर लो आदमी अंसम है ना इसका मतलब तुम अभी देकिन से मिले नहीं अरे कहां यार उन्होंनों तो मेरी तस्वीर तक नहीं देखी एक बार बड़े चाव से हमने तस्वीर कि अगर इतना जलते हूँ तो अपनी सालगीरा के दिन अपने दोस्तों को यह गाना सुनाने की क्या जरूर थी अरे यार वो तो मदर इंडिया की आजादी की खुशी में कहा दिया था जूट क्यों बोलते हूं वह यह क्या पहले मैं गाना सुनू तो बताओं कि यह 15 अगस्त का गाना है यह जालगीरा का पता है भावी क्या कहता था कि पंदर अगर्ज की छुटी इसकी पैदाय इसकी खुशी में होती है जरा का लगाई कि अ कि अ कि कि वन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिलवाले कल की हमें भुर्सत कहां सोचे जो हम अत्वाले जीवन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिलवाले कल की हमें भुर्सत कहां सोचे जो हम अत्वाले कि वन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिलवाले कल की हमें भुर्सत कहां सोचे जो हम अत्वाले वाह जीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले वाह विजय साहब बहुत अच्छा गाना है अरे लेकिन तुम्हारे कि तुम कह रहे थे कि वो तुम्हें कभी स्विकार नी करेंगे और वो यह सब जूनियर का चमस्कार है अब यह आजाएगा तो इस घर में जान भज जाएगी बच्चों के बिना घर सुना सुना लगता है अरे वो अपने जग्गु जो है अरे भाहिया जग्गु ही काम का होता तो रूना कहे कथा सब लोग अपने बाप की अच्छे आदते लेते इसने तो उनकी मुर्खता ली नमस्ते मामा जी अरे आओ बेटा आओ आओ क्या सुंग रहे अरे सुंगा करते थे सुवर्गिये पिता जी मगर मैं कुछ कुछ शूंग लेता हूं तुम जरूर मामा जी से मेरी बुरा ही कर रही थी अरे जग्गु छोड़ना ये तस्वीर देख देख ली ये खुब जबान पर जो मुँ में आता है बोल देता है ना चोड़ा देखता न बड़ा जग्गु इस वक्त मेरा ख्याल आ तेरे गिरा चराब है तू यहां ते चली जा मैं क्या चलूँगा चला चला जबागा तुम हर वक्त उसे नाटती रहती हो और क्या करूं भाई या शेहद ल जब क्या नजब होगा जो ही बिट्य इस गाली से आ रही हैं थी अगया लिए तो क्या है तो कैसे कह सकते हो मखलाल तुम्हें कैसे कह सकते हो यह सच हो गया मखलाल मुरीम जी जाकर डाक्टर को जल्दी बुलाइए यह क्या हो गया अपया पाया झात जा को बुम्हें जाक्टर के जास हो यहлюchaft याक्टर बुम्हें क्या पाया गया कर दो हुआ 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 है तोड़ी साफ कंपार्म में इनके साथ इनकी दीवी यानिके किस बचे की मावी साथ में थी इनके बारे में आप आएए मेरे साथ चलिए देखिए शायद इने में से कोई हो तो मेरे खेल वह यहीं सारी थी ना ना इनका चहरा मत देखिए बहुत बुरी तरह से जला हुआ है का घष देखिए खुरुआ है कि टाएए वहा कि अखेगा बुर्ष रखेले प्ली तरह मुच जली है कि अजये लुच एफ एक बाइए भाइए मेरे लुच एप बने रिखिए जीेगाए कि शन्यादिया वह झाप जेखिए बने मेरे से कि अएफ पाले वहीं से कोई कि बीपी ठीक है काडियोग्राम में जरा गड़बर थी लेकिन सिना सहाब अब आपको जरा हुशार रहना पड़ेगा क्योंकि दूसरा अटेक था और काफी स्ट्रॉंग सुरी मामा जी मैं बाहर से पीकर आता हूं घर मैं सिक्रिट प्राइबिटेड है राइट सुनिए अजी मैं क्या सुनूंगा सुना करते थे स्वार ये पिता जी इधरा ये ये बच्चा ये बच्चा जो टब में है ये बच्चा आपकी गोड में है आप मेरी बात तो सुनिए आरे मैं बहरा हूं इसलिए मैं मामा जी से कहा करता था कि भगवान को एक ढाकू मान सिंग है जो हमारी सारी खुशिया लूट लेगा बाइदेवे मेरा नाम ह जगनात परशाद सुरी वास्तव देखिए मिस्टा सिरी वास्तव मैं क्या ह spa सर से लेकर पाउं तक पच्चया के हालत देखिए मैं कुछ नहीं सुन सकता मैं बैरा हूँ बिल्कुल बैरा हूँ मामा जी नीचे आये तेखिए जीजा जी आये हैं तुम लोगों ने तो जूटी कहानी तुना कर मुझे मारी जाला था जूटी कहा है जूटी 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 कहा है जूटी जूटी यही बात में आपसे कहने आयों के लिए कोई बात नहीं मैं समझ कि अधवाज ने तुम्हें बचा लिया मुन्ना को बचा लिया लेकिन जूटी को ले लिया कबली लगता है बगवाद ने मुझे शमा नहीं किया पेटा यह जूटी की बुआ है कमला लात यह सणा साब कि इना नहीं दैडी को हो डैडी कैसे कह सकता हूं मैं तो गयर अश्नवरी मेरा आपसे कुई रिष्टा भी नहीं है हां यह बच्चा आपका खूल है इससे देने चला है और कुछ नहीं रिष्टे तो बनाने से बनते हैं भूल जाओ पुराणी बातों को इते समझाओ ना डॉक्टर जो ही चली गए तो क्या तेरा हमारा निश्टा भी चली देखिया मेरी बात समझे की कुशिश कीशे मैं मैं भूझा आपको समय आपका मुझे गलट समझे मैं यह अज़िए मैं मैं तो सेना साब का डॉक्टर हूँ खांदानी यगणों में पढ़ने का मुझे कोई हख ने है फिर भी एक डॉक्टर के नाते में आपसे कह रहा हूं दो हार्ट अटेक इनको हो चुके हैं तीसरा और पढ़ गया तो यकीनिन इनकी जान को खत्रा पैदा हुए अगर आ आप इनको मारना है चाहत है तो चली जाई है ठीके रॉक्टर साब उनका मेरा रिष्टा कुछ भी नहीं जुही मेरे डीवी पुरानी बातों को भूल जाओ एक जान की खातिल क्या तुम कुछ दिनों के लिए रुख नहीं सकते है अधियाँ पीडिया ठीक है रोख साब अगर सेन साथ के जीने की यह शर्त है सेन साथ नहीं डी टैडी यह जाओ बैटी यह जा उनके पास तेडी यहाँ जाओ कि मैंने जाओंगा कि मैं आपको साथ में चुपके जाबी कैसे सकता हूँ अरे बेगा चाना भी नहीं कि अब कि अमने जाए बाइब कि अधिक चल रहा है न सब ठीक है चलो तो मैं बॉट्लिंग दिपार्ट मन दिखें चलो अधिक यह जूस्क पाइनल स्टेजमें यहाँ और यहाँ इसकी बॉट्लिंग और उसके बाद यहां से यहां पर इसकी लेबलिंग होगी और बहुत आपने क्यों तक्लीब की मुझे आफिस में बुरा लिया होता है अरे भाई तुम आपको फोड़ी हो घर के आखनी हो हाँ बेटा यह मक्षन लाली सा यह मेरा दामा इनकी मांदारी और वफदारी की मैं कसम खाता हूं माले क्यों शर्मिम्दा कर रहा है मेरे खून की हर्बून के आपका नमस है चलो अब तुम इनके बेटे से मिलाता हूं बड़ा ही मेंती लगका आप में तकलीफ करते हैं आप जाकर आफस में आराब कीजिए मैं दिखा देता हूं जाओ बेटिया आओ यह होन हार बेटा प्रे अपने मालक के दामाद ओ नाइस मिटिंग यू जिसकी दौर खाएगा ले डाड़ी राशी पीर मैं रोकर देख चुका हूं बेटिया आँसू तेरी दीदी को वापस नहीं ला सकते मगर मुझे खबर तो देनी चाहे थी डाड़ी खबर दे तो भी इतनी देर से कल है मिला मुझे आपका ख़त पहले खबर देकर क्या करता है तेरे इंतहान चल रहे थी और फेठी पहन की मौत की खबर कभी पुरानी नहीं होती है फिर भी बगवान का शुक्रदा करता हूं कि उसमें इस एक्सिदेंट में वीजे और मुन् लगता है शायद कोई अच्छा करम किया होगा तामाद से ज्यादा वो बेटा लगता है यहां आकर उसने सारा काम समाल लिया है मैं पर बख पैठे पैठे इस उन्हें में तुम दोनों बेहनों के बच्पन का तवाशा देखता रहता हूं तो मैं विजे से मिलांगी आओ विजे जी रश्मी से मिलो मेरी बेटी तुम्हारी साथ ली नमस्ते जी अच्छा जी राजी इत्मिलान से बात करेंगे चलो मुन्ना साब हम खेलेंगे यार मुन्ना तुमने अपने नाराची को बता नहीं कि यह फ्रोर तेरा बाप नहीं हो सकता कमाल है अपने रहरी की शकल भी भूल गया इधर बैठ मैं अभी दिखाती हूं देख यह रही तेरी ममी ज्याने की मेरी दीदी और यह रही तेरे पापा चल नीचे जाके साले का भांडा खोड़ते हैं चल जल्दी मैं आपकी दवाई लाता है अरे बैट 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 मुझे दवा की जरूरत नहीं मेरी दवा तो तू है बस हर घंटे के बाद दवा की खुराद की तरह मेरे सामने आ जाया कर लगता है कि मैंने पिछली जिंदगी में कुछ बहुत की नेक काम किये हैं जो तेरे जासा दामा के लिए आया हुगा और पैसे नारजी की जान से ज्यादा प्यारे थोड़ी है ले जाने दो दो चार लाख लेकिन आख खुली रखेंगे क्या बताऊं दोस्त आजकल बड़ी परिशानी है जब से ये सेट का दामाद आ गया ना यहांसे माल लिगाना बात भारी भूरता है फिर भी आप फिकर मत कीजिए ठीक कल साड़े चार बजे मैं सिम्रा रोड पर ट्रक भर के माल आपके लिए लिए आउँगा आप पैसे त यार रहते हैं प्रेम बाबू वह अपना पुराणा आदमी है ना लेखुराम वह आपको वहीं मिलेगा ठीक है अच्छा कि अच्छा आज का माल समाल और माल निकाल कल दूसरा माल लेंगा पैसे पुरे हैं ना मक्रला जी देख लीजिए अपने बेटे के कर्तूर पता नहीं कब से इस तरह फैक्ट्री का माल गोल कर रहा है आप पुल्लू के पठ्छे हैं नहीं बाबू मेरी आउलाद होकर नहीं कि अधिए अधियर दूसरा आप अधियर वार्टि के पता नहीं लेकिन आप अपने बेचे से कह दीजिए कि आएंदे ऐसी हरकत नहीं करें कि अधियर नहीं कर सकते थे काम कर लेकिन होशारी से कर कितना दरदोरा कोई बागते हैं गुड़ीवनिंग अंकल गुड़ीवनिंग प्रेम अरे बाई जरा देखो तो तो तुमारे पिता ठीक हैं अब तो बताओ कि तुम्हें ये पार्टी किस्तिया थी ना आज तुम्हारा बड़्डे है न मेरा सवाल करके मेरा मूद मत फॉल कि अब आप को आने वाला ये लीजिए आप जीजा जी को तो बूली गया है आज की दावत किस खुशी में हमने कुछ बता ही नहीं है ये दा आपके लिए और कोई मतलब नहीं मेरे लिए क्या सिक्निफिकेंस हो सकती है जरा दिमाग पर जोड़ डालिये अरे छोड़ो ना वेटी क्यों खामखा बेजारे को परिजान करती नहीं डारी ये मेरी जिद है इन्हें आज का दिन याद दिलवा करी रहूंगी कुछ याद आया कि ना आ रहा हो तुम्हें बताओ कि आज वैसे आज मेरा जरम दिन जरूर है लेकिन तो तुमने पहले क्यों नहीं बता है मैंनी हैपी रिटेंस अर्वेटी विच्कर होना है है थैंक यू चलिए आज वो गाना हो जाए जो आपने पिछली सालगिरा पर ग अपने सालगिरा याद नहीं वो गाना याद नहीं आप अपने आपको तो नहीं भूल गए मैं बताओ कि आप कौन है इसकी जरूरत नहीं बढ़े गए इसकी आरे तू तो हाथ धोके उसके पीछे पड़ गई है जीवन के दिन छोटे सही हम भे बड़े दिलवाले कल की हमे फुर्षट कहाँ सोचें जो हम मत वाले जीवन के दिन छोटे सही हम भे बड़े दिलवाले कल की हमे फुर्षट कहाँ सोचें जो हम मत वाले जीने करंगीन मौसम ये खूब शूरत जमाना जीने करंगीन मौसम ये खूब शूरत जमाना अपने यही चार पद है आगे है क्या किसने जाना जीना जिसे आता है वो इन में ही मौज मना ले कल की हमें पुर्सत कहां सोचें तो हम मत वाले जीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिल वाले कल की हमें पुर्सत कहां सोचें तो हम मत वाले ये जिन्दगी दर्थ भी है ये जिन्दगी है तबा भी दिल तोड़ना ही न जाने जाने ये दिल जोड़ना भी किस जिन्दगी का शुक्रिया सदके मैं उपर वाले कल की हमें पुर्सत कहां सोचें तो हम मत वाले जीवन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिल वाले कल की हमें फुर्सत कहां सोचें जो हम मत वाले विजे बेटा जी ये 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 लोग शादी के बाद जो हीने मुझे एकत लिखे थे पर मैं तो बहुत खफा था ना इने पड़ा ने शायद ये बंद लिफाफे तुम्हारी राह देख रहे थे आज ये ख़द तुम्हें देकर मेरे दिलका हाँ एक बात तुमसे और करनी है पैटो पैटो पैटा पहले मेरा ख्याल था कि तुम्हें जूही से नहीं मेरी डॉलर से प्यार है ये सोचकर मैंने तुम्हारा कितना बड़ा अपमान किया था पर अब उसका प्राच्छी तो कर नहीं होगा मेंने किया किआ है किवही के इस्ते की जायधा तुम्हारे नम ठ्रांसफ़र प्राघिणिये मेरी ये दिया और यह बहुए है वारिस मेंनी उसका बेटा है पेटा है मेरे बात नमानी तो मैं जिन्दी हर अपने को माप नहीं कर सुपूंगा आगे तुम्हारी मर्जी अम्रित तुम्हें इस घर में रुकना पड़ा क्योंकि सिना साथ की जिन्दगी का सवाल था लेकिन आज वो तुम्हें अपना दामाद बिजे समझकर अपनी आदी जायदात का मालिक बनाना चाहते हैं कल जब असलियत क पता चलेगा कि तुम बेचे नहीं अम्रित हो और खूनी हो तो क्या जवाब है तुम्हारे पास बैतर यहीं अप्टी किस्पन समेटों और सच बोलकर इस घर से निकल जाओ हाव रोश्मी ऐसे क्या देख रही हूं कि तुम कितने जूठे और मकार हो आज तुमने पार्टी में दीदी का चाहता गाना खूब गाया 15 और जीजाजी का बद्दे था और तुम्हारा भी निकल आया अगर तुम विजय हो तो यह कौन है यह विजय है मैं अम्रत हूं ओ तुम्हें किसी तरह पता चल गया कि डैडी ने विजय को नहीं देखा तुम नकली विजय बनकर डैडी के दॉलत पर हाथ साफ करने आ गए यह जूट है क्या तुम बता सकते हो कि इस वक्त मेरी दीदी और जीजाजी कहां है वह तुम्हें तुम्हें मर गए यह जूट है कि मर गए या डैडी की दॉलत की लालच में तुमने उनका खून कर दिया तुम जूटे हो मकार हो दोखे बाद और कातिल नहीं को नहीं को कातल विजय मेरा अजीज दोस्त था मैं या किसी अपने स्वार्क लिनी आया तुम्हारे डैडी ने मुझे अपना दामाद विजय समझ लिया और तुम्हारी डाक्टर ने मुझे या रहने पर मजबूर कर दिया और कहा कि अगर मैं चले गया तो उनकी जान को खत्रा हो सकता था अगर तुम्हें अब भी यकिन ना हो तो ये चिटी पड़ो चुमे लेकर इस खर को छोड़के जाना था अज़ाए कि अगा कि अगए कि अग्राइब कर दो अग्राइब कर दो एक कर दो अग्राइब कर रखना होगा यह विज्ञे ना विज्ञे वह शकल से जालाक मालूब होता है उससे भुशार रहना पड़ेगा और यह बुढ़ा तो दिल का मरीद है किसी ना किसी दिन खुद ही मर जाएगा और फिर जायदाद का असली वारिस जूजी का भेटा उसे खतम करना है जैसे वह खतम हुआ तुम्हाली रस्मी के साथ शाजी और बुढ़े की सारी जायदाद हमारे पास क्यों ओके जड़ा हट किस रहे hospitals लिए नारंगी है इस नारंगी को मेरे स्वर्गिये पिता जी चड़ी हुई नारंगी कहा करते थे और भक्त तो इतना दांट रहे थे और अब यहां तो है प्यार पिता जी कहा करते थे कि अपने प्यार की भना किसी के कानों में न पढ़ने दो वहां बहुत सी मख्यां भिन भिना रही थी इसलिए भावरा अपने फूल को लेकर यहां आ गया मेरी तारा शाम को कहां जम कोगी कहां मिलोगी मुझसे अब मिलने मिलाने से क्या फाइदा जगू मेरे बापो को तुमने नौकरी से निकाल दिया बहुत कड़वर करती अगर उसे नौकरी से निकालता तो क्या मैं खुद नौकरी से निकल जाता वो ड्यूटी के ओपर शराब पीता था तुमने ऐसे बेवड़े को अपना बाप क्य मैं उसे जानता हूँ तुम मुझे जानने की कुशिस करू नहीं नहीं दूंग वह भा synchron इए टॉम कितनी openness तुम खोर ऑर एक बोटल और लाओ यह यतीम खाना नहीं शराब खाना है पहले पैसे निकाल पैसे मंगता है जानता नहीं मैं कौन हूं अरे वो क्या जाने मैं जानता हूं बाबा अद तुम्हें कौन नहीं जानता कि तुम तरह के पिता जी हो है यह लो मुफ्त में शराब पीने का एक ही रास्ता है चलो अरे धीरज रखो और ऐसा करो कि तारा का है मेरे हैत में दे दो जिन्दगी भर मुफ्त के शराब प्यों जिन्दगी वर मुफ्त में शराब क्यों कि यह जग्गु तारा को लेकर भाग जाएगा वह शंबू का बच्चा मेरे पीछे हाथ थोकर पड़ा हुआ है वापू मेरे शादी उससे कर देगा तुम जल्दी कुछ सोचो ना है मैं क्या सोचूंगा अरे सोचा करते थे सवर्गी यह पिता जी पिता जी आगे सवर्गी पिता जी तेरे जिन्दा पिता जी आगे पानी में जल्दी-जल्दी ज्गु और तारा है शलर कि अब पकड़ा गया अगे बापू तुम क्यों का बच्चा कौन जग्गू आई वह तुम्हारे साथ पानी में कुधा था मैं तो अकेली न आ रही थी बापू आज फिर तुम्हें जादा हो गई है जाओ घर जाके सो जाओ आँ कुछ ऐसा ही लगता है जादा हो गई अडिये हैं अंडिये थे तिंदुट खूँ तुम अधिन मच रही तिरे नमस्ते बन्वारी लाजजी ते जी यह कॉन थारा थारा दिन में थारा अभी तुम्हारे जाद पानी में नहार रही थी इचरु करो अरे अपनी जबान कमारी बेटी के बारे में एक जबान कमारे लड़के से पुछ रहे हो, कि तुम्हारी बेटी कहा है? पर भर जरक लोगर जो है क्या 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 नदेख रही है? अब यहाइन मितर बापो तुम अभी तक यहाँ हो जो घर जाओ जाता हूँ बाबा जाता हूँ चलो बाबा भी शुकर है हमें पानी ने बचा लिया और तेरे बापू को डारू ने डुबा दिया नितो बुड़े नाज पकड़ी लिया था नहीं नहीं इस्टेचू पहले तहरा अकेली फिर जगू अकेला फिर दोनों साथ में लगता है आज कुछ ज्याद ही हो गई है गया गया नमस्ता अंकल नमस्कार माले नमस्कार मक्षन लादी तरह आप ही मेरी मदद की किया मैं थोड़ी सी राइडिंग के लिए जाना चाहता हूँ और ये मुझे जाने नहीं दे रही है तो कर रही है बीटिया आप सिदा सिदा क्यूं नहीं कहते कि आपको मेरी राइडिंग पर भरोसा नहीं और इसलिए आप मुझे को मेरे साथ बेड़ना नहीं चाहते अब पेता तो अंकल ये बाते तो मुझे को मेले के चलता हूँ तुम तुम प्रेम तु युनिवस्टी म आजा प्यारा मुझा आजा चले राइडिंग करेंगे चलो मुझे में के साथ बही दिया गोड़े पर हमें को मंद्य के साथ आभी अभी मुड़ता के तब आयां था इनके तार शुक्त तू कहां जा रहा है अरे सुनतो जीने बखा आप अब देरे प्रेम अब मुना फिट जाएगा प्रेम्! मुझाँ! मुझाँ! मुझाँ, उपकार जिना सौ! मुझाँ, वे आरे हो! मुझाँ! मुझाँ! मुझाँ, वे आरे हो! मुझाँ. मुझाँ! मुझा ने आ. मुझाँ! झाल झाल ब्हुरुटल इंट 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 सबसचर मुन्दा, मेरा मुन्दा, बिटा, बिजय, तुम्हें चोटते नहीं लगी? देखो प्रेम, एक बात तुम अचीते समझ लो, अगर डैडी दिल के मरीज नहीं होते हैं, तो मैंने कल घोड़े पे मुनने वाली बात बता कर, तुम्हें और तुम्हारे बाप को जूते मार कर इस घर से निकाल दिया हो था, मैं उन्हें तुम्हारे और तुम्हारे बाप की नमख अरामी की शौक से बचाना चाहता हूँ, इसलिए आज से तुम इस घर में दिखाई नहीं दोगे, सुमें फैक्टरी आओगे और शाम अपने घर जाओगे, ना आउट। मैं तो समझो मर मिटी हूँ उस पर और लड़का भी कुछ पिगला हुआ लगता है, मैं चाहती हूँ कि तुम उसे एक बाद देखकर पसंद कर लो, मेरे पसंद करने से क्या होगा? देखिए, बात ये है कि मेरी आखों पर तो महबत की एनेक चड़ी हुई है, मुझे उसकी हर बात अच्छी लगती है, और फिर क्या पता? शायद लड़का इतना अच्छा हो या ना हो? क्या तुम चाहते हो कि मैं किसी ऐसे वैसे शादी कर लूँ? क्या तुम मेरे इतना भ लेकिन अगर-मगर कुछ और कहो, शायद कोई और मतलब निकला है, पर रश्मी आया है, अंग्रेजी भी शुरू की तो बटते, लेको मैं तुम से सिफ इतना कहना चाहता हूँ कि अगर वो तुम्हारा बॉइफ्रेंड आ जा तुम्हें से मिलनू और फिर तुम्हाई नहीं रश्मी, मेरे पीछे के ऐसी दारदार दुजी है, जिसका कुई वहिश्य नहीं, मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती तो हूँ, वो खत जो तुम्हाई डैडी को लिखा था, अब तत मेरे पास है, और मैं ये भी जानती थी, कि तुम विजए नहीं, अम्रत हो पहले तो डैडी की बज़े से, वो तुम से एकने खुश थे, कि मैं उनसे कुछ कहने सकी, और फिर, फिर मुझे भी तुम से प्यार हो गया, और तुम्हे? प्यार तो मैं भी तुम से भाउत करने लगा, रश्मी, मगर इक्रार करने से डरता हूँ, सोचना तुम मुझे इसे आदमी का कब तक साथ दे सुगोगी? पागन, तुम नहीं जानते तुम में क्या है? तुछ में क्या है दीवाने, जाने मन तु क्या जाने, आजा मिलके सुन जा मेरे दिल से तुछ में क्या है दीवाने, जाने मन तु क्या जाने, आजा मिलके सुन जा मेरे दिल से ए सब सुन लिया, दिल ने कहा है, प्यार हुआ, तिक्रार हुआ, लालालालालालाला तुछ में क्या है दीवाने, जाने मन तु क्या जाने, आजा मिलके सुन जा मेरे दिल से ए सब दुल्या, दिल ने कहा, प्यार हुआ, इतरार हुआ ये मोसम दिवान, ये समाज दुल्या, आओ मेरी बाओ में समाज दुल्या, तेरे दिवान, कन मेरा आओ ये मोसम दिवान, ये समाज दुल्या, आओ मेरी बाओ में समाज दुल्या, तेरे दिवान, कन मेरा आओ सुनो, दिल की सदार, प्यार हुआ, इतरार हुआ, लालालालालाला तुछ में क्या है दिवानी, जानी मन तो क्या जानी, आजा मिलके सुन जा मेरे दिल से अपना हम तुमारे दिल से निकलेंगे कभी अरे अपना हम तुमारे जिल से निकलेंगे कभी दुनिया चाहे बदली हम न बदलींगे कभी, पसम है हमारी वखानी रुकेंगे न हम, अब तो सदम, प्यार हुआ, इतरार हुआ, लालालालालाला तुझ में क्या है दीवानी, जानी मन को क्या जानी, आजा मिलके सुन जा मेरे दिल से ये सब कुल यार, दिल ने कहार, प्यार हुआ, इतरार हुआ, लालालाला, लालाला, लाला, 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 ल कि तुम दोरों फड़क उठोगे क्या खबर है मुप में नहीं बताऊंगा पहले दाम निकालो ओके जुही जिन्दा है मेरी कसा हाँ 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 शादी हो जाने के बाद लड़की पर पहला हाथ बहिन का नहीं पती का होता है जलो जुई जुई बेटी दीदी जुई जुई तेरे सामने कौन खड़ा है मैं कहता था ना कि तेरा पती दिन्दा है पैचाना इसे यह दिजे है तेरा पती नहीं यह मेरा पती नहीं है कि मैं तो पहले आको क्या शूंन बेटा दिल छोटा ना करो उसने तो मुझे भी नहीं पैचाना अपने बच्चे तक को नहीं पैठी मिली भी तो किस हाल में अपने ड़क्टर के सिवा ना वो किसी को पैचानती है ना किसी का कहा मानती है वही भला आदमी उसे बैला फुसला के यहां तक ले आया ड़क्टर साब मुझे कहा ले आया है कि यह हर कोई मुझे से कोई रिष्टा जोड़ना चाहता है कोई कहता है मेरा बाप है कोई कहता है मेरी बेहन और वो कहते हैं यह मेरा पती है कि अच्छा तो आप हैं जुही के पती कि बड़ी खुशी हुए आप से मिलकर आप लोग सब यह जानने के लिए बेताब होंगे कि मैं उस एक्सिदेंट जगह पर क्यों और कैसे पहुंचा और जूही इस मौजूदा हालत में मुझे कैसे मिली कि मैं अपनी कार में सफर कर रहा था यूं समझ लीजिए कि अच्छे दिन तक्रीबन मेरी आखों के सामने हुआ मैंने देखा कि एक लड़की वहां अकेली भटक रही थी मैंने अपनी गाड़ी रोखी ए लड़की ए लड़की मनना चाहती क्या हाँ हाँ प्यारी बेटी जूड़ी अपने पती को लेके घर वापिस आजाओ करोण रुपए की दोलत बेटी के प्यार की जगा नहीं ले सकती करोण की तेरी डेटी का नम क्या है कहा रहती क्या नाम है उनका बोल मुझे नहीं याद मैं पूछता हूं क्या नाम है तेरी डेडी का बता मत महरूं मुझे मुझे कुछ नहीं हाँ मैं खुद याद करनी की कोशिश कर रही है मुझे कुछ याद नहीं चल मेसाथ चल मैंने एक अकेली लड़की को वहाँ छोड़ना मुनासिब नहीं समझा इसलिए मैं उसे अपने घर ले आया वहां मैंने उसका इलाज किया लेकिन फिर भी उसकी यादाश्ट को वापस न ला सका अब हापी सोचिए एक अंजान बेपहचान लड़की ऐसी हालत में मेरे लिए कितनी बड़ी समस्या बन गई होगी लेकिन जॉक्टर अगर आप जूही की तस्वीर अख़वारों में चपा देते तो उसके घरवाने मेरा मतव हम सब पौरण महां जाते दोस्त मैंने खुद भी यही सोचा था लेकिन फिर इरादत तर्क कर दिया क्योंकि अगर मैं जूही की तस्वीर इख़वारों में चपा था तो उसके कई नकली रिश्टदार पैदा हो जाते नकली बाप नकली बहन नकली पती और हर आदमी आपकी तरह शरीप तो नहीं न सारी दौलत साफ करके वहां से रफू चक्कर हो गए और मैं जूही की जिन्दगी के साथ यह जुआ नहीं क्यल सकता था खैर एक दिन एक शक्स आया उसने जूही को पहचान लिया और इस तरह मुझे जूही की जिन्दगी की एक और कड़ी मिल गई और मैं उसे आपके पास ले आया मगर डॉक्टर साब दीदी कब तक ठीक हो जाएगी यह सवाल तो आपको अपने जीज़ी से पूछना चाहिए इनी की वज़े से तो आपकी बहन ने आप लवों को छोड़ा था आपकी लव मेरे जुए ना अगर आप अपनी जाती और शादी शुदा जिन्दगी के कुछ हसीन लम्हें दोराएं तो शायद है कर सिन्ह साब मा आपकी कोई बेटी को वापस ले आया हूं अब कर परसों तक मैं यह से चला जाओंगा डॉक्टर मुझे अपने कमरे में बहुत डर लगता है एक्स्क्यूज मी जूही के सोने का टाइम हो गया कुटनाट कम माचाल्ड कम तो इस नाथिंग तो बिएफ़ेद डालिंग बस ये दो गोलिया खालो नींद भी अच्छी आएगी और डर भी निलगेगा किसी चीज से है यह लो हाँ भाव भाव से ली टेट है चलो चलो आज़न सोने की तयारी करो और किसी चीज से बारे में मत सोचना आरां मैं मैं बिल्कुल सोने की तैयारी करोता है क्या है दवा है मुझे दो इस दवा का सर देखो बच्चे मुझे घुस्सा मत दिलाय करो हमारी तुम्हारी भलाई इसी में है कि उसकी यादाश वापस ना आए और जब तक उसे गोलियां खिलबाता रहूँगा उसकी यादाश वापस और ना कभी एक होगी सब्सक्राइब क्या सोच रहे हो यह कि अब मैं यह दोहरी जिन्दगी नहीं जी सकता रश में है कोई हद होती है कब तक जूट बोलता रहूँगा तो मैं डैडी से जब तक साच बोलने का वक्त ना आ जाए तुम जूट इसलिए बोल रहे थे ना कि स मैं यह जानता हूं कि उससाथ सुनने की आहलत में भी नहीं है लेकिन उन्हें पूरी बात बताने का वक्त का पाएगा जब तक दीदी उस फ्रॉट डॉक्टर की चंगूल से निकलना जाए और डैडी की दब्याद पूरी तरह संबलना जाए फ्लीज मुझे नाखों में आसू अच्छी नहीं रखते हैं अरे नाखों में अपनी हो मेरी जिन्दगी के सपने दखो ऐसे सपने जिसमें चुदाई का रंगी दाओ अिसे वी बवा क्या सीन आगी अपकी जे से में लाइन जीजह साथ प्रक्राइस है और हरया च्वर्विस्देम क्या कहा तुमने अब में बात को जरा करका था वह पागल-पत्नी कम्रे में बंदे और यहां पत्य अपने यहां के सालीज में आ रही है कभी ऐसी बत्तमीजी की तो इस घर में अना बंद कर दूगी समझे चलो विजय क्या है डड़ी आप कुछ खानी रहे परिशान दिख रहे हैं आप बेटा वो जूही की तरफ से बहुत परिशान है वह हम लोगों में से किसी को भी पैचान नहीं रही है और यह डाक्टर जाने की बात कर रहा है तो जाने दीजी उसे हम को दूसरा डॉक्टर लेंगे अच्छा सा नहीं बेटा तुम तो देखी रहे हो वो एक सैमें हुए बच्चे की तरह हर वक्त उस डाक्टर की चारो तरफ लाती रहती है जब तक जुही ठीक ना हो जाए हमें उसे यहां यहां रुखना ही पड़ेगा ऐसा करो यह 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 एक लाग का चेक तुम अपने हाद से उस डाक्टर को दे दो और उसे किसी बिताना कुछ दे रहा और रुखने क्लिये मजबूर कर दो डैटी लाख रुपे पेटा रुपाए की क्या बात है जुही की जिन्दगी का सवाल है प्लीज अच्छी बात है एक लाख रुपे तुम्हारी जिन्दगी इतनी सस्ती है यह मैं नहीं दे रहा हूं सिना साब ने बेज़ा है चेक अब इसलिकी चले जाओ यहां से वजना मुझे सिना साब से कह देना पड़ेगा कि मैं डॉक्टर नहीं हूं कह दो मैं डॉक्टर ना सही लेकिन जिस लड़की को मुर्दा समझते थे कमसकम उसकी जान तो फिर भी मैंने बचाई ही ना वैसे अगर मैं सिना साब से कहे दूं कि तुम उनके दामाद विजे नहीं बलके अम्रित हो और एक लड़की का खून करके भागे हो और सारे मुल्क की पुलीस तुम्हारी गर लेकिन सुनो मैं ऐसा नहीं करूगा क्योंकि इस घर में बहुत माल है हमें आपस में जगड़ा नहीं करना चाहिए मुझे जितना रुपया चाहिए और चब चाहिए वह हासिल करने के लिए तुम कभी मेरे रास्ते का काटा नहीं बनोगे और उसके बदले यह राज मैं इसलिए दामाद विजे गाड़ी के एक्सिदेंट में मर चुका है नौँ हाव दू लाइक इस अरेंजमेंट यंग मैं अग्वाट सेंग तुम मुझे भासी चड़वा सकते हो लेकिन मेरे जीते जीज घर को नहीं लूख सकते है हाँ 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 पढ़ा बदमाश है कोट पैचानता है बहुत प्यारा बच्चा है किसका है तुम्हारा बेटा है लेटी मेरा कोई बच्चा नहीं दिम्हात पर दो डाटो बेटी यह लेखो तुम्हारी बेहन तुम्हारे लिए कितना परिशान हो रहे हैं बंद कीजिए फुदूल की बाते दॉक्टर साब यह लोग मुझे क्यों परिशान करते हैं आप इंसे कहिए मैं के कुछ नहीं लगती तुम अपने कबरे में जाके आराम करो मैं इने डांट दूंगा जाओ गुद करल जाओ कि आप लोग यह चाहते कि जो ही पागल हो जाए लेकिन देखिये मैं आपके दिल कदर समझता हूं मैं जो ही का डॉक्टर हूं उसकी सहत और उसकी जिंदेगी की जिम्मेदारी मुझ पर रहे अगर आप लोगों ने इसी तरह प्यार और पुरानी बातों का दबाव डाला पर तो यकीनन वो पागल हो जाएगी ठीक है दाग्टर साथ आप कि ऐसा कहेंगे आप ऐसा ही करेंगे तुम कि अपस मिल सकती है तो शाहिद एक दिनकों की यादास भी मिल जाएगी अल्ला ने चाहा तो ऐसा ही होगा नमस्ते खाना अंकल कैसी है बेटी ठीक हूं मैं यह कहने आया था कि मेरा बेटा अली खान अमेरिका से साइकेट्री का कोर्स पूरा करके दोटर दिन वापस लोट रहा है बस उसके आते ही जूही बेटी को उसे दिखा देंगे और हाँ जनाब दूसरी बात यह है कि कल राज जो अपनी कलब का सालाना जलसा हो रहा है उ यहीं साल पहले दिदी उसी कलब में ब्यूटी क्वीन बनी थी नॉट बैड आइडिया ठीक हम लोग आ जाएंगे आपने खानाटी को नहीं पैचाना इतने दिनों बात देखा है यही तो पिंटो आंकल है जिसे छुपने के लिए पेट पचरा करते थे मैं समझाता हूं तुम्हें आओ मेरे साथ एक्स्क्यूज़स एक्स्क्यूज़स देखो देखो विजे ये खान मेरा दामानिक से जी तेरा बेटा खाक सार को वसील हसंद खान करते हैं भाई विजे मियां रश्मी कह रहे हैं जी कि तुम बहुत अच्छा गाते हूं तो आज जगा मैफिल गर्म हो जानी चाहिए जी अंकल वूम जूही की तवियत कुछ खराब होने के वज़े से जी उल्चा सा रहता है सो कादू बेटा शाइद तुम्हारे गाने से जूही की याददाश के तार शिट जाए एक्स्क्यूज मी सर आप मैंसे मिस्टर विजे कुमार कौन है तो यह हूं बंबाई से आज कही मत जाँ फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ आज कही मत जाँ फिर मिले ना मिले ये पर ये समाँ ये जो पस में पजम नहीं तेरे मैं समाँगी तुम आसने तेरे दिल की मां दिल है याद ये जो पस में पजम नहीं तेरे मैं समाँगी तुम आसने तेरे दिल की मां दिल है याद जाने वफा सच है किसको पता धिर मिले ना मिले ये पर के समाँ बाहों को में आदा मेरी राहों का दिया तेरी आँखें मेरे रम की दबा तेरी बातें तो फिर और जाना है कहां मेरी राहों का दिया तेरी आँखें मेरे रम की दबा तेरी बातें तो फिर और जाना है कहां कहीं न जा आज नहीं मतना फिर मिले ना मिले ये पर के समाँ ताम या आँखें उल्जन तेरी मेरे सब जान कुछ तेरी तरह पहचान कुछ तेरी तरह पहचान कुछ ओ जब दिन हुआ तेरा दिवाना ठोचर में है सारा जमाना मेरा क्या करेगा ये तहां जाने वफा सच है जिसको बता फिर मिले ना मिले ये पर के समाँ बाहों में आता कहीं न जा आज नहीं मनुस्ता फिर मिले ना मिले ये पर के समाँ बाहों मिला बाहों मिला बाहों मिला प्रिस्पेक्टर साब मेरा ही ना मैं आपके साथ चलने लेता है हूं चलना कराएं साब आपको मुबारक हूं आपको सिर्फ ये रेल्वेस का नो क्लेम फॉर्म भरना है ताक कि रेल्वेस के ऊपर आपको कोई क्लेम नहों यह बात है इंस्पेक्टर साथ लीजिए जितनी मर्जी द्रत के चांटे लें लीजिए एक ही बिए था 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 तुम मेरे कमरा गौर से देख रहा था बड़ा अच्छा है सिर्फ मुझे इस पलंग पर इतराज है यह है डबल बैड यह यह कि लुका शालू के लिएृह मेरे तुम तो तीन हो कुम तुम को ब篇वी कि तुमारी साली के पाद करो भीए तो अपंग छिल्ला के कभी मुझे बात मत करना सब्स, प्रूंस तुम क्या चाहते हो भीके अरे हम दोनों दोस्त रहे चुके हैं यार बलकि मैंने तुम्हें चोरी करते रंगे हाथ पकड़ने के बाद भी छोड़ दिया था क्योंकि तुम्हारी मा को कैंसर था और तुम्हारे पास ऑपरेशन की पैसे नहीं थे और तुम तुमने मुझे ही भी भेहन जैसी थी हाँ विके तब तो आएम एम वेरी सॉरी मैं तो उसी घुस्से में था आएम सॉरी दोस्त मैंने तुझे बहुत चक्कर में डाल दिया लेकिन घबराओ मत उस चक्कर से मैं तुम्हें निकालूँगा आदालत में जा के हल्फिया बयान दे दूँगा के खुन तुमने नहीं किया था गोली इतिफाकन चल गई थी तुम्हारे यह अहसान में जिंदेगी भरनी भूलूँगा विके अहसान के अहसान की क्या बात है दोस्त मैं तुम्हारे काम आओंगा तो तुम मेरे काम आओगे ठीक है न जाहर है कि कोई केहने की बात तो नहीं है फिर भी तुम मुझे एक पांच लाख रुपए दे दो पांच लाख रुपए हां सोच लो अगर फासी पर चड़ने का शौक है त से कर शुबार्वरकर की तंखा के लिए एक लाग रुपय निकाल लेना वह रुपया मेरा नहीं जो मैं निकाल लूंग साफ से तुम कर दो नकली दामाद बनके उनके घर में जम्य हुए हो ना ठीक है एक बैमानी एक धोका और सही ये धोका मेरे कहने से दिया गया था ये डैडी की जान बचाने के लिए नकली दामाद बनाए गये हैं अम्रित काले ने पांच लाक रुपया दे दो देखो ये कितनी अकलमन है तुम से ज्यादा और प्रैक्टिकल भी एवादों को खेशती नहीं है तुमाई तरह मैं कल पांच लाक रुपय लेते ही अदालत में बयान दे दूँगा कि तुम बेकूसूर हो और अदालत में बया सब्सक्राइब करें तो नहीं दे रही हूं और फिर दोका कैसा ये रुपया मेरे भी तो है और फिर पांच ला की हैसियत क्या है गंगा में से पांच मुंद पाने काम हो जाने से गंगा सूख तो नहीं जाती बुद्धुराम कहा हुआ एक्सिदेंट कहा है वीचे वा संबें शादी का जोड़ा पहनो और तयार होके बाहर रिकलाओ कहा हुआ प्रो कहा Hmm कि अभुटल ने तक अभुटल लेकर अजनादी होते ही तुम रस्पी को लेकर आगाइब हो जाओ और मैं सिना के बच्चे को ये खुशकबरी सुनाने की एवस में कि तुम्हारी बेटी ने मेरे बेटे के साथ अपनी मर्दी से शादी की है दस लाक रुपया ले लूँगा अच्छा वो तो बात की बात है पहले तुम दोनों बाप बेटे दस लाक जूते खाने के तयार हो ज है कि चिलों और रुट है कि ऑनने लोग हो गंशा वैय्ज जर्चे की की बचानी का मिठी पात्या की लिए 1720 अनीपी कि कपड़ा हो क्या है काटो कि क्या है जी जानी बच्टा आओ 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 अरे काली आओ तेरा क्या होगा कि दोनों को बात बरेली भीज़ दूंगा फिर ले बात बरेली कर negro मैं झाओ समक्रे लो च्टा प्र Wilson कर दोनों दोंगा तेरा's कर देरा हो Ox कर दोनों कि दोनों कि दोनों दोन dess बात बात Twochi कि दोन्ग्ब कि व्या होका है झाल झाल कर दो करो वापन वापन रिख्ट कर पार वापन रिख्ट कर तुड़ रिख्ट एक जए खिए्ट कजले बापतेडि दो खजए्ट तुम चालिस साल से हमारा नमक खा रहे हो ना और यह उस नमक हराली का सबूत है यह प्रेम के साथ जबर्दस से मेरी शादी करवा रहा था इंस्पेक्टर इन नमक हराम कुट्टों को ले जाओ मेरे सामने से मेरे पास तुम लोगों को देने के लिए सवाई नपरत के और कुछ नहीं है दगा हो जाओ यहां से प्रेम को पता के से सब्सक्राइब में इतने रुपे उसे मालूम साना अज वर्कस की तंख्वा का दिन है तो तुम बैंक से रुपी लेकर आओगे वह उठा लो बेटा अंकल सिना मैंने पेशन को एक्जामिन किया है एंड आइधिंक यूवल अग्री विद में यह डॉक्टर जोशी कि अगर हम जुही को फिर उसी एक्सिलेंट के माहौल मिले जाएं तो शायद उस तजुरुबे के से लिए लगने वाला शौक उसे फिट ही कर दे हा लेकिन य इसे बिलकुल सहमत नहीं है इसका एक पसेंट जरूर है कि इससे जुई को कोई फाइदा नहीं हो लेकिन नुकसान होने का तो सवाल ही नहीं उठता क्योंकि वह सेमी ट्रांस में होंगी ऐसे एक्सपरिमेंट्स अमेरिका में रोज किये जाते हैं और एक्टी पसेंट इसे रोग दे अगर जुई ठीक हो गई तो तुम्हारा क्या होगा मुझे अपनी कोई पर माने है अर्यू रेड़ी स्लॉट प्लीज लाइट्स हुआ प्लीज द्टाइट्स हुआ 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 है कि दीदी गवराइए मत तजरुबा काम्याब रहा ये बेहोश नहीं एक किसम की नींद में जब उठेंगी ठीक हो जाएंगी जब तक दीदी को होश नहीं आता मैं दीदी के साथ रहूंगी प्लीज आप लोग जाएए प्लीज पापा दीदी याद करो दीदी मैं रश्मी हूं तुम्हारी बेहन देखो देखो यह हमारा घार है अभी हम भार जाएंगे ना तो डैडी मिलेंगे तुम्हारा मुन्ना मिलेगा और और एक अजनभी भी मिलेगा जिसे जबरदसे डैडी ने विजयमान रखा है वैसे वो बहुत अच्छा आदमी है दीदी अगर वो यहां मुन्ने को छोड़ने ना आता ना तो एक्सिडेंट और जीजा जी के मौत की ख़बर सुनकर डैडी को कुछ भी हो सकता था और यहां जो लूटमार मची हुई थी ना उसको भी उसी ने रोका और और मैं उसे प्यार भी करने लगी हूं दीदी वो कमिना जो तुम्हें यहां छोड़ने आया था ना वो भी यहीं है याद करो दीदी यह दून को याद करो यह तुन हम बच्पन से गाते आ रहे हैं याद करो इस गाने को जीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले दीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले कल की हमें पुर्सत कहा सोची जो हम मत वाले जीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले चल की मने फुरसत कहां सोचे जो हम बत्वाले ये जिन्दगी दर्ग भी है ये जिन्दगी है दवा भी दिल तोड़ना ही न जानी जाने ये दिल जोड़ना भी इस जिन्दगी का चुकरिया सदके में उपर वाले जीवन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिल वाले कल की हमें फुरसत कहां सोचे जो हम बत्वाले कितनी मुबारक है ये शाह अपनों से अपनी पिले है जीवन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिल वाले कल की हमें फुरसत कहां सोचे जो हम बत्वाले जीवन के दिन जोटे सही हम की बड़े दिल वाले कल की हमें फुरसत कहां सोचे जो हम बत्वाले जीवन के दिन जोटे सही हम भी बड़े दिल वाले कल की हमें फुरसत कहां सोचे जो हम बत्वाले पुआ जीवन के दिल वाले जीवन शुकर बगवान कर लोग आपकर मुझे मिलगे कि यह लो दस हजार रुपए तुम मुझे क्या करना होगा डाक साथ विजय पर तुम्हारा एक बदला बाकी है उसे खत्म कर दो दस हजार में तो विजय के पूरे खांदान को खत्म कर दो आप आराम से रहिए कल सुबह आपका काम हो जाएगा नमस्ति आप क्या कर दो आपका भाला तो आप्वालो के तो आपकर अपकर बेहता और में जातव स्थ बांगरा आपका कर दो जीया विद्दों कि आपका दामाद ये हैं जो ट्रेन के हाथ से मारा गया है कि यहां आपका दामाद विजे बन के आया है वह अमरित है एक खुनी जिसकी तलाश पुलिस को है है जो हम भी वो ही को ब्लाइक मेल कर रहा था उसने उसे कहा था कि अगर उसे शौरमान ने से कर दिया तो वह कि मैं अलगी क्रुछा है सिना साहब, ममता अगर औरत की सबसे बड़ी ताकत है, तो उसकी सबसे बड़ी कमजोरी भी तो है मैं पुलिस को बलाता हूँ बच्चों जैसी बाते मत कीजिए सिना साहब पुलिस का ध्यान मेरे मन में भी आया था लेकिन फिर मुझे खायल आया कि आपकी बदनामी हो जाएगी आप दुनिया वालों के सामने अमरित को अपना दामाद विजे समझ कर पेश कर चुके हैं जो ही का हस्पर्ण, जो ही मेरी पेशन्ट है मुझे जिस वक्त अमरित के असलियत मालू पड़ी मैंने उसे पकड़ लिया, उस पर दबाव डाला मैंने उसे कहा, कि अगर तुम चुप चाप यहां से चले जाओगे मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगा और हर इंसान पास इसे डरता है मेरी बात उसकी समझ में आ गई, वो चला गया ठेंक यू, डक्तर, एक असान और मुझ पर असान किस बात कसे न, साहब आदमी ही आदमी के काम आता है रश्मी, जुई ये दैडी जी डैडी ये जो लड़का यहां रहता है, वीजे, ये तुम्हारा पती है और तुमने भी मुझसे छूट बोला यही दिन देखने के लिए शैर मैंने तुम दोनों के बड़े होने की दुआएं माँगी थी बाप बनके तुम्हें चलना सिखाया माँ बनके लोरीये गाई कि और भाई बनके तुम्हारे साथ खेला और अब तुम्हारे चेहरों की दरब देखने से मेरी निगाएं मैली हो रही मत कहो मुझे डैडी मैं किसी ऐसी बेटी का डैडी नहीं होना चाहता जो अपने बाप की आँखों में अपने सुहाथ की धूल जोग रही कह मैं भी सकती हूँ डैडी अपनी बेटियों की पवितरता पे शक करने वाले बाप को मैं अपना बाप नहीं कहना चाहती तुम चुप रहो वो शैतान डॉक्टर आपके लिए हम लोगों से ज्यादा हो गया उसने जो कहा आपने मान दिया हमारे पूछे बिना हमारे खिलाफ वैसला भी सुना दिया गया पूछना क्या था आगर विजय तुम्हारा पती है तो यह कौन है क्या तु उसके साथ सुहाग सा नातक नहीं कर रही है क्या यह नातक देखकर उस आदमी के आत्मा को खुशी हो रही होगी जिसके प्यार में तुने अपना घर छोड़ दिया जी हाँ यह नातक देखकर उसके आत्मा को बहुत खुशी हो रही होगी क्योंकि उसे मुझे पर भरुसा था और अप ही होगा आज मैं आपके सामने यह नातक खुदम कर देती हूँ यह चूड़िया पहने से मुझे कोई होशी नहीं हो रही है और यह बिल्दिया यह मात्य पर अंगारी की तरह चिपकी हुई है आप मुझे मेरे प्यार का ताना नहीं दे सकते आपको यह बताने की जरूद नहीं कि मैं विद्वा हूँ मैं जानती हूँ कि मैं विद्वा हूँ फिर भी मैं इस नकली सुहाद के नर्क में जीती रही हाँ के लिए फिर घर की होशी के लिए अपनी बेहन के प्यार के लिए पर अपनी सुहाद के लिए कुछ नहीं क्या दरी फिर भी कोई गैरतमन्द बाब यह नहीं बर्दाश कर सकता कि उसकी बेटी एक धोके बाद और कासिल की नकली बीवी बन कर रहे जादी न वह धोके बाद है लगातर अच्छा अब वह धोके बाद भी नहीं कर यहां नहीं आया क्या वो हमारी महफबतां और मेरबानियों को ज लेकिन मैंने देखा आपका बुड़ापा उसके कंदो का सहारा लेकर खड़ा है और मैंने सोचा आपके जिनकी ज्यादा कीमती है इसलिए मैं चुप रही फिर भी उसकी आत्मा उसको परिशा जल्दी आओ देखो चाचा पानी मेंसे किसको निकार रहे सिना साहब आप हाँ मैं यह पूछने आया हूँ कि तुम्हें डाक्तर जोशी कहूं या भगवत सिंग ब्लैक मेलर मेरे खैल में तो आप मुझे फरिश्टा ही कहिए परिश्टा एंजल अगर चाहता तो आपकी बेटी को ना भी बचाता अगर चाहता तो उसे कहीं चुपा के रख देता आप से कहता माल निकालिए अब जाहिर है आपको अपना माल अपनी बेटी से ज्यादा अजीज नहीं होगा इस बैग में छैलाक रुपए हैं इस चोटी सी रखम के लिए जूट थोड़ी बोलेंगे मुझे आप पर पूरा भरोसा लेकिन मुझे तुम पर भरोसा नहीं ये रुपया तुम्हारा हुआ लेकिन अदालत में बेयान देने के बाद हो सकता है ये रुपया पाने के बाद तुम अपनी यादाश खो बैठो और सिरुख ये याद रहे कि उस लड़की का खून अमरत ने किया था पहले अदालत में बेयान दो फिर अपने दाम लो और अगर बैयान देने के बाद आपकी नियत बदल जाये तो मैं ब्लैक मेलर नहीं हूं मैं जो कहता हूं वही करता हूं फिर भी अगर जमानत की तौर पर ये बैग मेरे पास रहेगा तो मुझे सच्चा बैयान देने में बड़ी आसानी होगी बात दरसल यह है कि जूट ब है कि मुझे इसे चलाना भी आता है कि अगया कि अगया कि अगया कि अगया कि मैं तुम्हें सब बताती हूं काजल को गोली तो जरूर लगी थी लेकिन घाओ खतरनाक नहीं था सोबच गई जब होश आया तो पुलिस बयान लेने आई वो सूर का बच्चा बीके तो यही चाहता था कि काजल तुम्हारे खलाफ बयान दे लेकिन मैंने काजल को समझाया कि देख काजल पहले भी उस पि समझ में बात आ गई और उसने बयान दे दिया कि गोली किसी ने नहीं चलाई वो गन साफ कर रही थी तो गोली हुद्वा खुच चल गई यानि कि मैं पुलिस की डर्ल के मारे भागा भागा फिर रहा था अमरत अब मैं खुद पुलिस्टेशन जाकर यह बयान दूंगी कि वो हार भीके ने चुराए था चाहे इसके लिए मुझे ही जेल क्यों नचाना पड़े जड़ी जड़ी मुने को कोई उठाकर लेगे अग अगर इसी तरह घवराते रहेंगे बच्चों की तरह तो काम कैसे चलेगा सिना साब मुन्ना मेरे पास है बड़े आराम से यू बास्टर्ड अंग्रेजी में नहीं सिना साब राश्ट्र भाषा को उप्योग कीजिए बास्टर्ड नहीं हारामी कहिए चलिए इसी बात पर गालियों की एक अंताक्षरी हो जाए पहले आप शुरू कीजिए अगर मुन्ना का बाल भी बाका हुआ तो मैं तुम्हें जान से माटा लूँए आप चिलाते क्यों है सिना साब मैं बैरा नहीं हूं और मुन्ने का बाल क्यों बाका होने लगा साहब वो जहां भी है बड़े आराम से है लॉलिपॉप चूश रहा है चॉकलेट खा रहा है आप अपने आपको बहुत हुश्यार समझते थे ना उस रोज मुझे पिस्टॉल दिखा कर मुझसे छे लाक रुपए चीन लिये थे आपने हाथी के मुझसे कभी गन्ना नहीं चीना जाता उस रोज तो मैं चुप रह गया और आप समझे थे कि मेरी बाजी मात हो गई मैं आपको रिवालवर नहीं दिखाऊंगा मुझे पिस्टॉल की आवाज अच्छी नहीं लगती बस आप यूँ समझ लिजिए कि आपका नवासा आपके सामने खड़ा है मेरे छे लाक रुपए दे दिजिए अपना नवासा वापस ले लिजिए मैं तुझे पुलिस के जब तक उसके पास लॉलीफॉप रहेगी चॉक्लेट रहेगी वोखुश रहेगा पहले उसकी लॉलीफॉप खत्म हो जाएगी उसके बाद चॉक्लिट खत्म हो जाएगी फिर उसे इस बात का ऐसास हो जाएगा कि वह बिलकुल अकेला आए और आश्णा-ष्णा रात होती जाएगी उसके रोने की आवाज और तीन होती जाएगी और मत्हम और मत्हम नहीं डेदी इसे छेलाग रुपे ने दीजे नहीं मैं प्लैक मेलर को एक पैसा नहीं दूगा अपको अपना पैसा मेरे मुद्दे से जाधा प्यारा है आप यहीं रहे मैं पैसे लेकर आती हूं आपके गोले नाजुक नाजुकाद अमरित के गले में पढ़ने के लिए थप पढ़ने के लिए नहीं देखिया अगर मैं थोड़ा सा भी दबादूँगा ना तो यह जटकन इसे टूट जाएगा और आपको तीन महीने के लिए हाथ प्लास्टर में रखना पड़ेगा इस रश्मी सिना इतना याद रखे कि आप रश्मी सिना है जहांसी की रामी नहीं अब मेरा अहसान मानिये मैं इसे तोड़ नहीं रहा चोड़ रहा हूं इसे लिए प्लास्टर को पैसा देना होगा तो मैं दूँगा मेरी बेटी किसी प्लास्टर के साथ नहीं जाएगी जड़ो आफ्टर यू हमें डाडी को इसके साथ अकेले नहीं जाने दिना चाहिए चलो उसका पीछा करते हैं जड़ो बच्चे को लेआ उनर बच्चे को लाओ तो रज़ाओ पेले बैग लेड़ अब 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 आएख लिया हम हाथी के मुझ से भी गन्ना चीन लेते हैं अब पैकन की थेख लेडर पेंग तो देते हैं ठेंग मूँआ लोब फेक दिया अब आर अब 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 णकर मत कहिजिया मैंना डिया इसक्यूसिमें कि रहा है कि अगर दिखाने के और होते हैं खाने के और जब हाथी भीगर जाता है ना तो जंगल के जंगल बर्बाद कर देता है जाए मुना मुना इस बच्चे को जड़ा पाड़ी की निचे तो देने लाइव नगम एके बफ़से कि नगरे खंग देने के अ करन्समा देने स्ना साव मुटू थवड है बना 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 बेल मुली ब मुच हे दिटी कर दो कर वे लगना मुप हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 हु कर दो कि पर दो किसे म हैं कर दो दिए कर दो क्कनु यह हैं कि अपक्ना फर्जदा कर चुका हूँ इस्लिए तुमने तो अपना फर्जदा कर दिया लेकिन मुझे अभी अपना प्ट्रादा करना बाकी Conse deleg बिल्कुल पसंद नहीं तुम यहां नकली दमाद बनकर आए थे और अब असली दमाद बनकर रहोगे और नहीं तो क्या आज तक रश्मी तुम्हें जीजा कहती थी नकली जीजा और नकली सारी लेकिन अब मैं तुम्हें जीजा कहूंगी असली जीजा और असली सारी तुझ में क्या है बीवानी जाने मन तु क्या जाने आ जा मिलके सुन्जा मेरे दिल से तुझ में क्या है दीवानी जाने मन तु क्या जाने आजा मिलके सुन जा मेरे दिल से है सब सुन लिया दिल ने कहा है प्यार हुआ इत्रार हुआ ला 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 ला